दुनिया ज़माने से रिश्ते मिटाए हैं, तुझसे ही यारी है हमारी, एक बार तो आ। मैंने निभाया है करके।
तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल technical ghannu में। और दोस्तों अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा, यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहां पर बात करता ही रहता हूं और आपके पास जो मटेरियल नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster है। तो वो आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा न्यू प्रोजेक्ट का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नाइन बाई सिक्सटीन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और क्रिएट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और किसी भी एक कलर के बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल ब्लैक कलर के बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से किसी भी एक कलर के बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद बैकग्राउंड इमेज पर क्लिक करके सबसे पहले बैकग्राउंड इमेज की ड्यूरेशन को आप लोग को बढ़ा लेना है। दोस्तों आप जितनी देर तक का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उतनी देर तक बैकग्राउंड इमेज की ड्यूरेशन को बढ़ा लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इस बैकग्राउंड इमेज के जूम को दोनों उंगली से खींच करके थोड़ा सा कम कर लेना है, जिससे कि आपको स्टेटस वीडियो बनाने में आसानी होगा। उसके बाद पूरे शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक फ्रेम वाला इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले Frame Image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इसके स्प्लिट स्क्रीन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद सबसे पहले आप लोगों को इस फ्रेम वाले इमेज की ड्यूरेशन को पूरे लास्ट तक कर देना है, जितनी देर तक बैकग्राउंड इमेज का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों साइड वाले फ्रेम में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोटो के साइज़ को आप लोग को थोड़ा सा कम कर लेना है और कम करने के बाद अपने फ़ोटो को आप लोग को इस वाले फ्रेम के ऊपर में यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों अगर आपका फ़ोटो इधर की ओर घुमा हुआ है तो सिंपली आप लोग को थोड़ा सा नीचे चलाना है, रोटेट वाला ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फ़ोटो को आप लोग को इधर की ओर घुमा देना है इस पर टैप करके। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को अपने फोटो के भी ड्यूरेशन को पूरे लास्ट तक कर देना है, पूरे लास्ट तक, जितनी देर तक बैकग्राउंड इमेज का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद एक बार फिर से फ्रेम वाला इमेज पर क्लिक करके नीचे चलाना है आप लोग को इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है और बैक आने के बाद अपने फोटो पर क्लिक करके यहाँ से आप लोग को अपने फोटो के साइज को थोड़ा सा बढ़ा करके पूरे अच्छे तरीके से फ्रेम में एडजस्ट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को क्रॉपिंग वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप लोग को इस फ्रेम से फालतू वाले पार्ट को यहाँ पर आप लोग को कट कर देना है, जिससे कि किसी भी दूसरे फ्रेम पर आपका फोटो का ये वाला पार्ट नहीं चला जाए। तो पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को यहाँ पर कट करना है। उसके बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद दोस्तों सिंपली फिर से शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों सबसे नीचे वाले फ्रेम में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को इसके क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मास्क को ऑन कर देना है, शेप पर क्लिक करके गोलाकार वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से इसको गोलाकार बना लेना है, गोलाकार। दोस्तों यहाँ पर रेड वाला जो लाइन आ जाए तो समझ लीजिएगा आप कि पूरा गोलाकार आपका यहाँ पर फ्रेम बन चुका है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद सिंपली अपने फ़ोटो के साइज़ को थोड़ा सा कम कर लेना है फ्रेम के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों अपने फ़ोटो को आप लोग को यहाँ पर रख लेना है, यहाँ पर, यहाँ पर इस वाले फ्रेम के ऊपर में। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है, सेंड टू बैक वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे चलाना है, अपने फोटो पर क्लिक करके इस वाले फोटो के भी ड्यूरेशन को आप लोग को पूरे लास्ट तक कर देना है, जितनी देर तक बैकग्राउंड इमेज का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों सबसे नीचे से ऊपर वाले फ्रेम में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को क्रॉपिंग वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मास्क को ऑन कर देना है, शेप पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को गोलाकार वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है, सिंपली बैक आना है और बैक आने के बाद यहाँ पर भी पूरे अच्छे तरीके से इसको गोलाकार बना लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद अपने फ़ोटो के साइज को थोड़ा सा कम कर लेना है फ्रेम के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों इस वाले फ्रेम में आप लोग को अपने इस वाले फ़ोटो को रख लेना है पूरे अच्छे तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से इसके साइज को भी आप लोग को यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से, फ्रेम के हिसाब से।
उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक करना है और ऊपर से फोर नंबर वाला ऑप्शन सेंड बैकवर्ड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है और इस वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी ड्यूरेशन को आप लोग को पूरे लास्ट तक कर देना है, पूरे लास्ट तक। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों इससे ऊपर वाले फ्रेम में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को क्रॉपिंग वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मास्क को ऑन कर देना है, शेप पर क्लिक करके गोलाकार वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद यहाँ पर भी आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से गोलाकार बना लेना है, पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों अपने फोटो को आप लोग को पूरे बीच में रख लेना है। उसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद अपने इस वाले फोटो के भी साइज को थोड़ा सा कम कर लेना है फ्रेम के हिसाब से और अपने फोटो को आप लोग को इस वाले फ्रेम में पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर रख लेना है। यहाँ पर इसके साइज को भी आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट करना है और इस वाले फ्रेम के ऊपर में यहाँ पर आप लोग को अपने फोटो को रखना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक करना है और सेंड बैकवर्ड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है ऊपर से फोर नंबर वाला ऑप्शन पर। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे आना है और इस वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी ड्यूरेशन को पूरे लास्ट तक कर देना है। उसके बाद फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों सबसे ऊपर वाले फ्रेम में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को क्रॉपिंग वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मास्क को ऑन कर देना है, शेप पर क्लिक करके गोलाकार वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद इसको पूरे अच्छे तरीके से गोलाकार बना लेना है। और उसके बाद फिर से आप लोग को एक बार बैक आना है, बैक आने के बाद दोस्तों अपने फोटो के साइज को थोड़ा सा कम कर लेना है फ्रेम के हिसाब से और अपनी फोटो को आप लोग को यहाँ पर रख देना है इस वाले फ्रेम पर, यहाँ पर, यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से, यहाँ पर इस वाले फ्रेम के ऊपर में पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को यहाँ पर रख लेना है। यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर भी आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है, सेंड बैकवर्ड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद यहाँ पर इस वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी ड्यूरेशन को आप लोग को पूरे लास्ट तक कर देना है, जितनी देर तक बैकग्राउंड इमेज का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, बैक आने के बाद शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक ब्लैक हार्ट वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले ब्लैक हार्ट टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इसके मिक्सर वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, इस पर टैप करके इसके साउंड को म्यूट कर देना है, फिर नहीं तो इसको जीरो पर रख लेना है। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है।
उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन पर, और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से थ्री नंबर में मल्टीपल वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग को मल्टीपल को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से एक बार लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दो और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Lyrics Template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले Lyrics Template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। या फिर दोस्तों अगर आप किसी दूसरे Lyrics Template वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, तो उस वाले Lyrics Template वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ ही आप लोग को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप अपना जिस भी Lyrics Template वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड कीजिएगा, सेट कीजिएगा, उस Lyrics Template वीडियो का बैकग्राउंड वाइट ही होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग अपने वाले Lyrics Template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा आगे चलाना है। आगे आने के बाद दोस्तों नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर भी आप लोग को ऊपर से थ्री नंबर में मल्टीपल वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो मल्टीपल को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद दोस्तों Lyrics Template वीडियो के साइज को थोड़ा सा बढ़ा लेना है अपने हिसाब से, और यहाँ पर आप लोग को अपने Lyrics Template वीडियो को बीच में पूरे अच्छे तरीके से सेट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पर भी थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है, सेंड बैकवर्ड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद फिर से आप लोग को एक बार शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक वाइट बॉर्डर वाले इमेज को ऐड कर रहा हूँ, ग्रीन स्क्रीन वाइट बॉर्डर वाले इमेज को, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले green screen white border image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इसके स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, इस पर टैप करके इसको भी पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है, ऊपर से बैक चलाना है। और बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके क्रोमा की वाला ऑप्शन पर, और यहाँ पर आप लोग को इसको इनेबल कर देना है। की कलर पर क्लिक करके आप लोग को ग्रीन कलर को ऐड कर लेना है। अगर यहाँ पर आप लोग को ग्रीन कलर ना मिले तो आप लोग को गोलाकार वाले पर क्लिक कर लेना है, यहाँ से आप लोग को ग्रीन कलर को ऐड कर लेना है, ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे चलाना है, नीचे आने के बाद ऊपर से बैक आना है। और बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोग को इस ग्रीन स्क्रीन वाइट बॉर्डर वाले इमेज की ड्यूरेशन को पूरे लास्ट तक कर देना है, पूरे लास्ट तक। उसके बाद ऊपर से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
दुनिया ज़माने से रिश्ते मिटाए, तुझसे ही यारी है हमारी, एक बार तो आ। मैंने निभाया है।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा कम देर तक का स्टेटस वीडियो बना करके आप लोग को दिखाया हूँ। आप अपने फोटो के साथ या फिर किसी के फोटो के साथ इसी प्रकार से ज़्यादा देर तक का भी स्टेटस वीडियो बना सकते हो। और उस स्टेटस वीडियो में आप जिस भी Lyrics Template वीडियो को ऐड करना चाहो, जिस भी गाने को ऐड करना चाहो, उस Lyrics Template वीडियो उस गाने को अपने मनपसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो, सेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाला आइकन पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर क्वालिटी में आप लोग को सात सौ बीस पी या फिर नहीं तो एक हज़ार अस्सी पी को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में थर्टी को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर आप लोग को अपने हिसाब से रखना है और सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर आप भी मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको एडिटिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो, डाउट हो, तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।